तेरा हाथ पकड़कर नेक्स्ट IAS ने ठाना है, वो सही दिशा देकर IAS तुझे बनाना है। अपनी कीमत जान ले, तू जीतने की ठान ले, खुद को तू पहचान ले।
आपके सपनों को साकार करने के लिए नेक्स्ट IAS लेकर आया है National Scholarship Test. पाएं 100% तक की स्कॉलरशिप। आज ही रजिस्टर करें।
हेलो एवरीवन, मेरा नाम आदित्य पांडे है और इस साल सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस में मेरी 301 रैंक आई है। This was my first attempt in civil service examination. My optional is electrical engineering. In this video through the dkt channel I would discuss my strategy. वह चीज़ें जो मुझे लगता है कि मुझे काफ़ी यूज़फुल रही पहले अटेम्प्ट में इस एग्ज़ाम को क्लियर करने में, मैं उन चीज़ों को आपसे डिस्कस करूंगा। आगे बढ़ने से पहले मैं अपना एक ब्रीफ बैकग्राउंड बता देता हूं। मैंने NIT सूरत से 2018 में अपनी बीटेक कंप्लीट करी। My BTech was in electronics and communication engineering. Before selection in civil services, I was also selected in Engineering Services 2020. I secured AIR 20 in ESE 2020. Civil service examinations की प्रिपरेशन में स्ट्रेटजी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ऐसा इसलिए है because the syllabus of this examination is very huge. If you are not having a clear roadmap when you start preparing for civil services, then it is possible that after 3 or 4 months into the preparation, you start feeling lost in the huge syllabus. ऐसा भी होता है एस्पायरेंट्स के साथ कि जैसे कि prelims आपका अप्रोच करता है और prelims अप्रोच करने के बाद आपको लगता है कि मेरी preparation up to the mark नहीं है, या तो मैं इस एग्जाम को क्लियर नहीं कर पाऊंगा। इस वजह से aspirants end up losing up their one attempt और टू अटेम्प्ट्स। तो इस सब केसेस में स्ट्रेटेजी बहुत ही यूजफुल रहती है। दूसरी चीज यह है कि अगर आपने एक होलिस्टिक रोड मैप प्रिपेयर कर लिया है कि आप prelims और मेंस को कैसे टैकल करने वाले हैं, आप कैसे सारे सब्जेक्ट्स को कवर करेंगे इस एग्जाम के लिए, तो you are assured कि आफ्टर क्लियरिंग the prelims मैं मेंस रेडी भी रहूंगा पहले से ही और मैं मेंस में भी एक अच्छा परफॉर्मेंस दे पाऊंगा। ऐसा होने से आपको यह फायदा होता है कि when you clear prelims in the first attempt, you are also able to perform good in mains exam. Otherwise हम ऐसा देखते हैं कि लोग prelims क्लियर कर लेते हैं but they have no idea about the stage of mains because the common issues that they face is उन्होंने आंसर राइटिंग नहीं करी होती है, उन्होंने एथिक्स और एसे की प्रिपरेशन नहीं करी होती है। तो एक अच्छी स्ट्रेटेजी में अगर हम पहले ही इन चीज़ों को कवर कर लें तो आपको आगे जाके इन सब चीज़ों की दिक्कत नहीं होगी। If you are going to start the preparation, अब मैं सोर्सेस बताता हूं कि आपको एक अच्छी स्ट्रेटेजी बनाने के लिए कहां से इनपुट्स लेने हैं।
The platform of YouTube is very effective क्योंकि YouTube में काफ़ी टॉपर वीडियोस हैं। जैसे Delhi Knowledge Track एक अच्छा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे टॉपर वीडियोस हैं की इंसाइट्स हैं हर स्टेज ऑफ प्रिपरेशन को लेके। तो मैं रिकमेंड करूंगा पहले आप वीडियोस देखें कि prelims और मेंस के लिए कैसे प्रिपेयर करना है, क्या मिस्टेक्स को अवॉइड करना है। इंटरनेट पे जो टॉपर्स ब्लॉग्स हैं वो भी बहुत यूजफुल हैं की इंसाइट्स के लिए इस एग्जाम के। I would suggest that rather jumping in starting the preparation, पहले आप 1-2 वीक का टाइम अपनी एक स्ट्रेटेजी को बनाने में दें। आप अपने आप को क्लियर करें कि आपको क्या चीज़ें कवर करनी है, इस एग्जाम की डिमांड क्या है। इससे ये होगा कि आपकी एक डायरेक्शन वे में आपका अप्रोच रहेगा and you will perform good in the first और सेकंड अटेम्प्ट इटसेल्फ। अब मैं आपके साथ अपनी स्ट्रेटेजी शेयर करूंगा अपनी डायरी के माध्यम से। मैं आपको डायरी के पेजेस में दिखाऊंगा कि कैसे मैंने अपने प्रिपरेशन को डिवाइड किया, कौन से मंथ्स मैंने किस चीज़ पे फोकस करने के लिए रखे। A brief background about my preparation. I started preparing for exam in March 2021 and I was targeting the 2022 attempt, so I had 15 months in hand. तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपने पेजेस को लेके कि किस तरह से आप प्रोग्रेस कर सकते हैं विद the preparation. यह फर्स्ट पेज है, जैसे आप देख रहे हैं 24 मार्च 21 का। I started preparing on 15 March. 10 days मैंने यूट्यूब पे डिफरेंट वीडियोस देखे, टॉपर के ब्लॉग्स पढ़े, जिससे कि आपको आइडिया लगता है कि आपको कौन से सोर्सेस लेने हैं, आपको कौन सी मिस्टेक्स अवॉइड करनी है और किस तरह से एक होलिस्टिक वे में आप प्रिपेयर कर सकते हैं, including both prelims and mains during the preparation before prelims itself. तो आप देखेंगे फर्स्ट 3 मंथ्स को मैंने दिया एनसीईआरटी और रेफरेंस बुक्स कवर करने के लिए। इसके बाद के अगले 3 महीने मैंने रखे ऑप्शनल कंप्लीट करने में, और जो पहले 3 महीने में मैंने रेफरेंस बुक्स पढ़ी है इसके नोट्स बनाने के लिए। अब इस स्टेज में towards end of August you are confident with the GS कि आपने बेसिक एक बार रीडिंग लगा ली है और नोट्स कुछ हद तक आपने सब्जेक्ट्स के बना लिए हैं। इसके बाद मैंने अगले 3 महीने अलॉट किए थे एसे प्लस एथिक्स की प्रिपरेशन में, इसके साथ ही टेस्ट सीरीज स्टार्ट करने के लिए। Test series for both prelims and mains. Mains की टेस्ट सीरीज पहले डायरेक्ट स्टार्ट करना मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, पहले आपको आंसर राइटिंग स्टार्ट करनी है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को लेके। इसके बाद दिसंबर से फरवरी तक का टाइम मैंने टेस्ट सीरीज, रिवीजन और प्रैक्टिस के लिए दिया। अब फरवरी के बाद आपके पास prelims के लिए 3 महीने रह जाते हैं, सो I would advise कि आप prelims की इंटेंसिव प्रिपरेशन करें इस स्टेज पे, क्योंकि prelims is approaching और आपका पहले अटेम्प्ट में बहुत सारा रिवीजन करना होता है, PYQs लगाने होते हैं, टेस्ट देने होते हैं, तो आप एक अच्छा टाइम 3 महीने का prelims की डेडिकेटेड प्रिपरेशन के लिए दें।
अब एक ये रफ रोड मैप था जो कि मुझे क्लियर था when I started my preparation. इसमें आप देखेंगे कि इसमें मेंस के भी टॉपिक्स कवर हो रहे हैं और prelims के भी हो रहे हैं, along with answer writing and test series of both prelims and mains. That is before the month of June, जब prelims expected था, you are ready और you have done a significant part of mains also. अब हम आगे बढ़ते हैं on the month of 11/5, that is around 2 months after I started preparing. अब आप देख रहे हैं कि एक क्लियर रोड मैप थोड़ा बना है। इस बीच भी मैं रेगुलर टॉपर वीडियोस और यूट्यूब चैनल्स पे देखता रहा कि क्या चीज़ें करनी है, कौन सी चीज़ों को इंक्लूड करना है। अब आप देखेंगे कुछ चेंजेस हैं कि जैसे बिट आइडियाज फ्रॉम PYQs। अब मैंने स्टार्टिंग के 3 मंथ्स में along with reading the reference books PYQs को रेफर करना स्टार्ट किया। इस टाइम अगर आप पूरा PYQ solve नहीं भी करें, you can get a idea कि क्या पैटर्न है एग्जाम में, कौन से टॉपिक से पूछा जा रहा है। सेकेंड फेज में you can start current affairs और newspaper reading. Newspaper reading is not advisable in first part itself और इन the starting months, क्योंकि आपको पता नहीं होता है कि syllabus का कौन सा पार्ट फोकस करना है न्यूज़पेपर में। ऐसे में एस्पायरेंट्स अक्सर पूरा दिन न्यूज़पेपर पढ़ने में लगा देते हैं, जिससे कि उनको न्यूज़पेपर पढ़ना भी बहुत डिफिकल्ट लगता है और वो सही तरह से यूज़ नहीं कर पाते हैं। अगर आपने प्रॉपर 3 मंथ्स में रेफरेंस बुक्स पढ़ी है, इसके बाद न्यूज़पेपर स्टार्ट करते हैं तो कि उसके बाद तो आप डेली 1-2 घंटा दे के ही अच्छे से न्यूज़पेपर को कवर कर पाएंगे। फिर आफ्टर सितंबर की तैयारी उसी तरह रही कि एसे और एथिक्स को प्रिपेयर करना है, ये मेरा प्लान था। आगे बढ़ते हैं और in the month of 27/6 जून के महीने में आप देखेंगे कि पहला जो फेज है reading the reference books of GS और PYQs वो कंप्लीट हो गया है। अब इस स्टेज में मैंने ऑप्शनल की तैयारी को कंप्लीट करने पे फोकस किया और डेली 3 से 5 क्वेश्चंस लिखे। इसको लिखने से ये फायदा होता है कि you get a idea of how to write the answers, क्योंकि अगर आप इस स्टेज में आंसर राइटिंग इग्नोर करेंगे और तो ये आगे वाले स्टेजेस में जैसे जैसे prelims नजदीक आता है you tend to ignore more and more, क्योंकि आप ज़्यादा टाइम prelims को देते हैं। इसमें एंड में यह होता है कि after clearing prelims you have not even written a single answer. तो इस स्टेज में आपको बहुत ज़्यादा इनपुट लगाना पड़ता है और प्री और मेंस के बीच में 100 डेज का अराउंड टाइम रहता है। उस समय आंसर राइटिंग स्टार्ट करने से आपको काफ़ी प्रॉब्लम्स फेस करनी होती है। तो at a early stage only starting answer writing, like suppose 3 or 5 months into the preparation, तो it is a good idea to start answer writing at this stage. Now moving forward to the month of September. At this time the first 6 months of my preparation were over. तो जैसे कि हमने प्लान किया था, तो जीएस का अभी तक मैंने एक रेफरेंस बुक का बेसिक स्टडी कर लिया है और ऑप्शनल मैं कवर कर चुका हूँ। अब अगले 3 महीने मैंने मेंस की तैयारी के लिए रखा। मेरा प्लान ये था कि दिसंबर तक मेंस के लिए मैं रेडी हो जाऊं और मेंस दिसंबर एंड तक मैं एथिक्स और एसे की प्रिपरेशन भी कर लूं, साथ में ऑप्शनल और ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज भी लगा लूं मैं बिफोर दिसंबर ओनली।
तो इस तरह आप देख रहे हैं कि मेरी स्ट्रेटेजी में इवन ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज भी बिफोर prelims ही मैंने लगाने को प्रेफरेंस दिया, ताकि जो वो मेंस और prelims का टाइम होगा मैं अदर चीज़ों को जैसे वैल्यू एडिशन हो गया, आंसर राइटिंग की अच्छी प्रैक्टिस हो गई and dedicatedly giving full length test, मैं उन चीज़ों पर फोकस कर पाऊँ। ऐसा करने के लिए पहले ही आपकी कई चीज़ें प्रिपेयर होना जरूरी है ताकि आप बाकी चीज़ों में अपना टाइम नहीं दें between prelims and mains. Now moving forward to the month of December. अब आप देख रहे हैं कि it is 6 months since I have started my preparation और इस स्टेज पे जो बेसिक सब्जेक्ट्स हैं वो कवर हो चुके हैं। जैसे आप देखेंगे polity, history, geography, all these things are covered and everything, some progress has been done in ethics and essay also, optional has been completed one and test series is also in progress. तो दिसंबर में जो कि 6 महीने हो चुके हैं तैयारी स्टार्ट किए, so I will feel some kind of confidence क्योंकि अब मैंने prelims का बेसिक मटेरियल पढ़ लिया है, मेंस के लिए भी कुछ बेस मैंने बना लिया है, ऑप्शनल का एक अच्छा बेस मैंने प्रिपेयर कर लिया है by the month of December. अब आने वाले टाइम में जैसे prelims अप्रोच करने लगता है तो मैं फ्री माइंड से पूरा टाइम अपना prelims की तैयारी को दे सकता हूं और साथ में मुझे यह भी कॉन्फिडेंस रहेगा कि if I clear the prelims तो मेंस में मुझे दिक्कत नहीं होगी क्योंकि मैं आंसर राइटिंग में भी कंफर्टेबल हूं और ऑप्शनल भी मैंने एक अच्छे तरह से कवर कर लिया है। Now moving forward to the month of March. अब आप देखेंगे कि करीब 2 महीने का टाइम रह गया है prelims के लिए। Now I have started detailing my strategy. मैंने सारे सब्जेक्ट्स नोट डाउन करे और इनके कौन से सोर्सेस रहेंगे। इस पेज में आप देख सकते हैं कि डे वाइज स्ट्रेटेजी, जैसे जैसे एग्जाम अप्रोच करता है तो you start feeling anxiety, आपको लगता है कि maybe I will not be able to clear और एक सिग्निफिकेंट टाइम ये सब चीज़ों में निकल जाता है। अगर आप एक डे वाइज स्ट्रेटेजी रखेंगे तो you deviate less from your path and you can focus effort efficiently. So you can see here is a 10-day strategy, how I have planned my days well in advance so that I don't waste my time in doing less productive areas. Now moving forward, on the date of 8 June 2022, it has been 3 days after the prelims exam. Answer keys आ जाती हैं। इस स्टेज पे मुझे एक्सपेक्टेड था कि I might clear the prelims as per the coaching keys. So I didn't waste my time and started preparing for mains at that time itself. अब मैंने एक रफ रोड मैप रेडी किया कि मुझे किन चीज़ों पे कैसे फोकस करना है। जैसे आप देखेंगे GS 1 2 3 was in one group, essay and ethics and optional. अब आप देखिए एक होलिस्टिक प्रिपरेशन का क्या यूज रहता है कि GS 1 2 3 में आपने बेसिक आंसर राइटिंग कर ली है और कुछ टेस्ट भी आपने लिख दिए हैं। ऑप्शनल का आप ऑलरेडी टेस्ट सीरीज दे चुके हैं और you have covered optional ones, तो आप ऑप्शनल में भी कॉन्फिडेंट हैं और आंसर राइटिंग में भी आप कॉन्फिडेंट हैं। एसे और ethics I had plan to complete by December, but ethics के लिए मैं बेसिक सोर्स का एक बार रीडिंग लगा पाया था और एसे को I was not able to complete on time.
So the task in hand in the time between prelims and mains for me was completing my essay preparation, giving a good time to prepare ethics और optional की दोबारा से टेस्ट सीरीज देना। साथ ही में GS 1 2 3 I could start straight away with the full length test because कुछ पार्ट टेस्ट भी मैंने prelims से पहले दे रखे थे। Now moving forward to the month of July. अब आप देखेंगे कि मेंस एग्जाम में कुछ 2 मंथ्स रह गए हैं। यहाँ पे मैं अपने इस प्लानिंग के लिए किस हिसाब से अपने सारे टॉपिक्स को नोट डाउन करता हूँ कि पॉलिटी में मुझे इन चीज़ों को कवर करना है, एथिक्स में इन चीज़ों को कवर करना है, for optional I have to cover all these topics and week wise here I have divided the time कि मैं मॉर्निंग स्लॉट में इतना करूँगा, in the evening time I will dedicate this much time to optional, इतने टाइम में मैं एथिक्स और एसे को प्रिपेयर करूँगा। इस तरह से आपके पास इन 3 महीने में लोड कम रहेगा क्योंकि आपने पहले ही मेंस की तैयारी कर ली है।
तेरा हाथ पकड़कर नेक्स्ट IAS ने ठाना है, वो सही दिशा देकर IAS तुझे बनाना है। अपनी कीमत जान ले, तू जीतने की ठान ले, खुद को तू पहचान ले।
आपके सपनों को साकार करने के लिए नेक्स्ट IAS लेकर आया है National Scholarship Test. पाएं 100% तक की स्कॉलरशिप। आज ही रजिस्टर करें।
So this was a insight into my planning कि मैंने कैसे प्लान किया इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए। I think this way this helped me in cracking the exam in the first attempt itself. It proved very useful. अब हम कुछ पॉइंट्स डिस्कस करेंगे जो आपको ध्यान रखना है during the preparation. I would suggest कि आप एक सब्जेक्ट के लिए एक ही बेसिक सोर्स पे रिलाई करें। Using more than one source से यह होता है कि आप रिवीजन में कम टाइम दे पाते हैं। सो I would recommend कि आप सिंगल सोर्स लें, उसको मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करें। और strategy banana is one part of the preparation. इसके साथ आपको काफ़ी डेडिकेटेडली अपने टाइम को मैनेज करना पड़ेगा ताकि what you have planned in which month you are able to complete also, because just by making the strategy and not relying it or not able to achieve the goals, then you will lag somewhere in the preparation, जिसका कि इफेक्ट आपकी मेंस पे भी पड़ सकता है। तो एक होलिस्टिक वे में प्रिपेयर करने के लिए I think this road map helped me. There are many ways to clear the exam. I would recommend you watch 8-10 videos of toppers who have performed good in civil service examinations and then make your own strategy. I would thank dkt for providing me a platform to guide the aspirants on strategy making and using diary on a regular basis to perform good in civil service examinations. Thank you and all the best to future aspirants.